Welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं चिकन करी। तो यहाँ पर मैं चिकन करी बना रही हूँ, वो भी चिकन विंग्स से। मैंने लिया यहाँ पर टू किलो चिकन विंग्स। साथ ही मैं ले रही हूँ हरी मिर्चें, उसके साथ दो इंच अदरक के और यहाँ से सत्रह से अठारह लहसुन के कलियाँ। तो ये सारे के सारे मैं ग्राइंड करने वाली हूँ। तो मैं मिक्सर जार में ये सारी चीज़ें डाल दूँगी, जैसे कि अदरक, हरी मिर्च, लहसुन। और इसी के साथ साथ यहाँ पर हम डालेंगे हरा धनिया, क्योंकि ये coriander chicken बनने वाला है, ठीक है। तो ये हरा धनिया थोड़ा ज़्यादा करके ही डालिएगा। और अगर आप चाहें तो इसके साथ पुदीना भी डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं पुदीना नहीं डालने वाली हूँ। मैं सिंपल सा हरा धनिया से ही, मतलब कोरिएंडर से ही बनाऊँगी। तो सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दी हूँ। अभी इसमें पानी अभी मत डालिए, पहले एक बार थोड़ा घुमा लीजिए पल्स मोड में, नहीं तो क्या होगा ना, ये अदरक, जिंजर, गार्लिक और ये हरी मिर्चें ये अच्छी तरह से ग्राइंड नहीं होने वाले हैं। तो पहले पल्स मोड में घुमा लीजिए, उसके बाद अगर पानी लगता है तो फिर पानी डाल के पूरा घुमाइए। देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। अभी देखिए ये कितना अच्छा स्मूथ सा पेस्ट बना है, एकदम ग्रीन कलर का। ये ग्रीन कलर हम लोगों के ग्रेवी में भी आने वाला है। तो कढ़ाई बिठा देते हैं, कढ़ाई में डाल देते हैं तेल। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल ही यूज़ किया है। तो अभी तेल को होने देते हैं गर्म।
तेल जैसे थोड़ा गर्म हो जाता है, डालते हैं दालचीनी, तेज़पत्ता, थोड़ा सा भून लेंगे और साथ ही साथ डाल देंगे प्याज। प्याज मैंने मीडियम साइज़ के चार लिए हैं। अगर बड़े साइज़ का प्याज होता है तो आप यहाँ पर तीन बड़े साइज़ का प्याज लीजिएगा। प्याज को एकदम पतला पतला करके ही काटिएगा ताकि ये अच्छी तरह से फ्राई हो पाए और जल्दी से कुक हो जाए। तो मैं यहाँ पर ज़्यादा कुक नहीं करने वाले हूँ प्याज को। प्याज को हल्का गुलाबी करेंगे। फ्लेम ज़्यादा हाई ना कीजिएगा, मीडियम टू लो ही रखिएगा और आराम से इसको धीरे धीरे से फ्राई करना है और इसको गुलाबी करना है। तो ऐसे ही चलाते हुए मैं फ्राई कर रही हूँ। यहाँ पर कुकिंग टाइम होगा तीन से चार मिनट। देखिए गुलाबी हम लोगों का प्याज हो चुका है। तो अब इसमें डाल देते हैं चिकन। चिकन को मैंने कुछ नहीं, हल्का सा मैरिनेट करके रखी थी। सिर्फ नमक, हल्दी और तेल डाल के इसको अच्छी तरह से मिला के आधा घंटे के लिए हमने छोड़ दिए थे। तो वही मैरिनेटेड चिकन हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब सारे के सारे चिकन ऐड कर देते हैं और चिकन ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से चला लेंगे ताकि ये जो प्याज है और ये सारे मसाला ये हमारे चिकन के साथ अच्छी तरह से एकदम अच्छी तरह से कोट होके मिक्स होके फ्राई हो। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैं चिकन को प्याज के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर रही हूँ। यहाँ पर कुकिंग टाइम होगा तीन से चार मिनट। तीन से चार मिनट बाद हम जो पेस्ट बनाए थे ना, ग्रीन पेस्ट, वो पेस्ट यहाँ पर ऐड कर देंगे। अभी ग्रीन पेस्ट के साथ चिकन को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे।
तो इसको चलाते हुए चारों तरफ़ से बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं ताकि ये जो मसाला है पूरा चिकन के साथ कोट हो जाए। अब इसमें ऐड कर देते हैं कुछ सूखे मसाले। तो पहले डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। उसके साथ ही साथ हम लोग डाल देते हैं यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर, साथ ही साथ हल्दी पाउडर। और जितना तीखा आपको खाना है उसके हिसाब से लाल मिर्च का पाउडर डालिएगा। अब डालते हैं भुना हुआ ज़ीरा पाउडर टू टीस्पून। अभी सारी चीज़ों को अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो मसाला है, मसाला भी चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और देखिए कलर कितना बढ़िया आया है, मतलब ये ग्रीन कलर जो धनिया पत्ता का पेस्ट के वजह से आ रहा है और इसका खुशबू सच में बहुत ही बढ़िया आता है। आप नॉर्मल तो चिकन खाते हैं, इस तरह से coriander chicken बना के देखिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। चिकन का जो एक अलग सा जो कोई कोई होता है ना, चिकन का स्मेल आता है, नहीं खा पाते हैं, वो स्मेल तो रहेगा ही नहीं, उल्टा बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आएगा। चलिए अभी इसको कवर करके कुक करते हैं ताकि ना ये जो चिकन है ये थोड़ा सा गल जाए। तो हम लोग कवर करके कुक करेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। चार से पाँच मिनट बाद कवर हटा देते हैं। देखिए यहाँ पर तेल जो है ना साइड से छूटने लगा है, मतलब तेल अलग हो रहा है। जब भी मतलब कोई भी सब्ज़ी से जब आप पका रहे हैं ना, उससे तेल अगर जैसे छूटने लगे, अलग होने लगे ना, तो आपको समझ में आना चाहिए कि खाना बहुत अच्छा बन रहा है और बहुत अच्छा उसका पक रहा है, मतलब ये हो रहा है ऑलमोस्ट। तो अगर नीचे से चिपक गया तो उसको अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए और नीचे का चीज़ मतलब नीचे का चिकन ऊपर का चिकन अच्छी तरह से मिला दीजिए। ऐसा ना हो कि नीचे का चिकन गल चुका है ऊपर का नहीं। तो इसको अच्छी तरह से दोबारा चलाते हुए हम लोग मिक्स कर लेंगे। ऐसे चलाते हुए मिक्स करने के बाद अगर आपको दिखे कि पानी बहुत ही कम हो रहा है तो वहाँ पर हम लोग डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो मैं भी यहाँ पर देख रही हूँ बहुत पानी एकदम कम सूख चुका है, कम हुआ है। तो वही कटोरी में थोड़ा सा पानी डाल के कटोरी वाला धो के हम यहाँ पर पानी दे रहे हैं। तो जनरली हम लोग में ये कहावत है, मतलब कभी जब भी आप खाना बनाए ना, ऐसा नहीं कि क्लीनलीनेस के चक्कर में मैं एकदम वीडियो के चक्कर में अच्छा क्लियर क्लियर पानी दूँ और वो मसाला वाला कटोरी छोड़ दे, ऐसा नहीं। हम लोग में कहावत है जिसमें मसाला हम लोग बनाते हैं ना, वो कटोरी धो के हम हमेशा डालते हैं, उससे ना स्वाद बढ़ता है। तो जैसे पानी डाले, पानी डाल के मैंने फिर से कवर करके कुक किया चार से पाँच मिनट। देखिए यहाँ पर ये पानी भी है और कितना अच्छा कुक हो चुका है, कलर भी इसका बदल चुका है, चिकन भी हम लोगों का अभी गल चुका है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हम लोग यहाँ पर ट्वेंटी फाइव मिनट्स हो चुका है चिकन का कुकिंग। चलिए इसको अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं।
और इसको दोबारा हम लोग कवर कर देते हैं क्योंकि पूरा नहीं गला है, थोड़ा और बाकी है। यहाँ पर और तीन चार मिनट के लिए कवर करके कुक करते हैं। चलिए तीन चार मिनट हो चुका है, कवर हटा देते हैं। तो अभी हम लोग का चिकन पूरा बन चुका है। चलिए अभी इसे अच्छी तरह से चला लेते हैं। अगर आप लोगों को लगता है कि ग्रेवी कम है तो थोड़ा सा पानी और डाल दीजिएगा, लेकिन हाँ बॉइलिंग पानी ही दीजिएगा, नॉर्मल ठंडा पानी मत दीजिए, नहीं तो इसका कुकिंग बंद हो जाएगा, टेस्ट भी बदल जाएगा। और अगर सूखा खाना है तो हम लोग को सूखा ही रखना है, तो मैंने इस तरह से यहीं पर छोड़ देना है। तो चिकन हम लोग का बन चुका है। लास्ट में मैंने डाला थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो दे सकते हैं, चाहे ना भी दे सकते हैं। तो ये गर्मा गर्म चिकन, coriander chicken आप एंजॉय कर सकते हैं। स्टीम राइस, रोटी, पराठा, पूरी, जैसे भी आप खाना चाहें। तो इसी तरह से आप लोग इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो आज का रेसिपी जो मैंने शेयर किया आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और नए friends please like and subscribe ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और आज के लिए इतना ही।